नमस्कार भाइयों, वेलकम आप सभी का। तो दोस्तों आज हम कवर करने वाले हैं अफगानिस्तान वर्सेस साउथ अफ्रीका के बीच जो फर्स्ट ओडीआई मैच खेला जाएगा उसमें दोस्तों हमारी क्या टीम रहने वाली है। आज के मैच में दोस्तों कौन से ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी रहने वाले हैं, किसको हम कैप्टन वाइस कैप्टन करने वाले हैं, दोनों टीमों की Playing XI क्या रहने वाली है, कौन सा खिलाड़ी किस नंबर पर बैटिंग करने वाला है, कौन सा बॉलर्स कितने ओवर बॉलिंग करेगा, बॉलर्स में हम पेसर्स को ज्यादा लेकर चले या फिर हम स्पिनर्स के फेवर में टीम बनाएं, कैप्टन वाइस कैप्टन बैट्समैन में ले या बॉलर्स में ले, क्योंकि दोनों टीमों की तरफ से ना आज के मैच में कुछ ऐसे खिलाड़ी हैं जिनको बहुत सारे लोग ड्रॉप करके चल रहे हैं और उनको हम अपनी टीम में लेने का रिस्क लेने वाले हैं जो कि हमको ग्रैंड लीग में विन कराने वाले हैं। जिस तरीके से ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड की सीरीज चली हुई थी हमारी, हमने ग्रैंड लीग विन की, हमने स्मॉल लीग विन की, अच्छी गई, क्लीन स्वीप गया पूरी की पूरी सीरीज में। उसी तरीके से जो ये ओडीआई सीरीज स्टार्ट हो रही है ना, इसमें भी हम तीन मैचों में से एक मैच में ग्रैंड लीग विन करने वाले हैं और दो तीन मैचों में आराम से क्लीन स्वीप भी करेंगे। तो कौन से वो खिलाड़ी हैं, क्योंकि बगैर ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी के, बगैर लो सिलेक्शन खिलाड़ी के हम ग्रैंड लीग नहीं विन कर सकते। अगर हम दूसरों की तरह अपनी वही सेम टीम बनाएंगे, दूसरों की तरह सेफ टीम बनाएंगे, उन्हीं खिलाड़ियों को अपनी टीम में ले लेंगे तो ग्रैंड लीग कहां से विन करेंगे। तो कौन से वो डिफरेंशियल पिक होने वाले हैं आज हमारी टीम में जो हमको ग्रैंड लीग में ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी रहने वाले हैं। चार ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी हम अपनी टीम में लेकर चलेंगे अगर ग्रैंड लीग की टीम की बात करें, मेगा कॉन्टेस्ट की बात करें। वहीं पर अगर स्मॉल लीग की टीम की बात करें तो दो ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी हम स्मॉल लीग की टीम में भी रखने वाले हैं। Captain vice captain Rashid Khan को करें, मोहम्मद नबी को करें, एडन मार्करम को करें, रेजा हेनरिक्स को करें। सही कैप्टन वाइस कैप्टन आज के मैच में कौन हो सकता है यह भी बात करने वाले हैं। हमारी टीम का स्ट्रक्चर क्या रहेगा, हम विकेट्स कीपर ज्यादा लेकर चले या बैट्समैन ज्यादा लेकर चले या फिर हम ऑलराउंडर्स और बॉलर्स के फेवर में टीम बना सकते हैं, ये सारी बात हमें Pitch Report से पता चल जाएगी। उसके बाद head to head records, venue records, recent खिलाड़ी, कौन सा खिलाड़ी किस फॉर्म में है, ये सारी बातें वीडियो में करने वाले हैं। और अपनी स्मॉल लीग की टीम भी बनाने वाले हैं, साथ के साथ ग्रैंड लीग की टीम में हम किन खिलाड़ियों को और किन बड़े खिलाड़ियों को ड्रॉप करके किन छोटे खिलाड़ियों को, लो सिलेक्शन खिलाड़ियों को अपनी टीम में रखकर चल सकते हैं, ये सारी बात हम वीडियो में करने वाले हैं और अपनी लास्ट में एक अच्छी टीम बनाने वाले हैं। उसके साथ साथ पच्चीस हजार रुपए का गिवे हर वीडियो में रहता है, जिसके लिए आपसे एक सवाल पूछा जाएगा, जिसका आंसर ठीक होगा उसको गिवे मिलेगा। बस आपको वीडियो को पूरी देखना है और वीडियो को लाइक करना है। वैसे भी अगर आप पूरी वीडियो देखते हो, पंद्रह से बीस मिनट निकाल पाते हो तो आपको हर बात समझ में आ जाती है। पिच रिपोर्ट्स कैसी है, कौन सा ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी हो सकता है, कैप्टन वाइस कैप्टन किसको करना है, यानी कि काफी ज्यादा हद तक आप अपनी एक अच्छी टीम बना लोगे। और दोस्तों आप लाइक करते हो तो आपके साथ प्रेडिक्शन करते हैं, काफी अच्छा लगता है, आप लोगों का प्यार मिलता है, समर्थन मिलता है, तो लाइक जरूर कर दीजिएगा। और अगर चैनल पर पहली बार आए हो, पहली बार वीडियो देख रहे हो और हमेशा यूनिक टीम बनाना चाहते हो, ग्रैंड लीग में अच्छी रैंक लाना चाहते हो, मैं ये तो नहीं कहता कि मैं जो टीम दूंगा उससे आप ग्रैंड लीग विन कर लोगे। हाँ, हम यहाँ पर प्रेडिक्शन करेंगे, ट्रम्प कार्ड खिलाड़ियों को अपनी टीम में रखेंगे तो ग्रैंड लीग भी हम विन करते हैं। लास्ट सीरीज गई है इंग्लैंड ऑस्ट्रेलिया की, उसमें हमने ग्रैंड लीग विन की, तो इस सीरीज में भी हम विनिंग कर सकते हैं। आप वीडियो को पूरी देखते हो और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो दोस्तों फर्स्ट ओडीआई मैच है अफगानिस्तान वर्सेस साउथ अफ्रीका के बीच, जो कि 18 तारीख को शाम पांच बजकर तीस मिनट पर खेला जाएगा। शारजाह क्रिकेट ग्राउंड शारजाह में दोस्तों मैच खेला जाएगा। तो शारजाह की पिच रिपोर्ट्स कैसी है? पिच की बात करें, ज्यादा बड़ा ये ग्राउंड नहीं होता है, ठीक ठाक ग्राउंड है और इस पर मान सकते हो आप बैटिंग करना भी आसान है। बॉलर्स में यहां पर स्पिनर्स को ज्यादा विकेट्स मिलती है और पेसर्स को कम विकेट्स मिलती है। अब रिकॉर्ड्स की बात करें तो इस पिच पर काफी मैचेस खेले जा चुके हैं। आप देख सकते हो 241 मैचेस खेले जा चुके हैं। फर्स्ट टाइम बैटिंग करने वाली टीम ने 131 और सेकंड टाइम बैटिंग करने वाली टीम ने 108 मैच विन किए हैं। अब इन एक 241 मैचों की स्कोरिंग पैटर्न की बात करें ना, तो सबसे ज्यादातर जो स्कोर्स बना है वो बना है 78 से नीचे, क्योंकि यहां पर वीक टीमों के ज्यादातर मैचेस होते हैं। वहीं पर दो सौ पचास, दो सौ से 250 के बीच 75 बार स्कोर्स बन चुका है, 250 से 300 के बीच 70 बार स्कोर्स बन चुका है और 300 से ऊपर 18 बार स्कोर्स बन चुका है, बन, बनता है यहां पर। आज के मैच में मेरे हिसाब से 250 से 300 के बीच स्कोर्स बनने वाला है। इस पैटर्न को हम मानकर अपनी टीम बनाने वाले हैं। एवरेज स्कोर्स की बात करें 230 से 250 के बीच एवरेज स्कोर्स है। हाई स्कोर्स 364 बन चुका है। लो स्कोर्स की बात करें तो 54 रन यहां पर लो स्कोर्स भी रह चुका। अब जो लास्ट मैच इस पिच पर खेले गए थे उनमें कितना स्कोर्स बना था? Last match Afghanistan versus Ireland का हुआ था। अफगानिस्तान ने दोस्तों 236 रन बनाए थे इस ग्राउंड पर और 9 विकेट्स गिर गए थे। विकेट अच्छे खासे गिरते इस ग्राउंड पर। आयरलैंड की बात करें तो 119 रन पर ऑल आउट हो गई थी। पेसर्स को 6 और स्पिनर्स को आप देख सकते हो 12 विकेट्स मिले, यानी कि स्पिनर्स को ज्यादा एडवांटेज है। अफगानिस्तान और आयरलैंड का एक और मैच हुआ, इसमें अफगानिस्तान ने 300 प्लस का स्कोर किया, अच्छी बैटिंग की और 5 विकेट्स गिरे। आयरलैंड 275 रन बना पाया था, 8 विकेट्स गिरे थे। पेसर्स को 9 और स्पिनर्स को 4। एक और मैच हुआ यूएई वर्सेस वेस्ट इंडीज का, एक सौ चौरासी का स्कोर हुआ, वीक टीम थी, वेस्ट इंडीज एक सौ पचासी रन बनाकर चेज कर गई थी। पेसर्स को 4 और स्पिनर्स को 10। एक और मैच हुआ वेस्ट इंडीज यूएई का, वेस्ट इंडीज स्ट्रॉन्ग टीम थी तो पहले बैटिंग की तो 306 रन बना दिए, यूएई 228 रन बना पाई थी। पेसर्स को 9 और स्पिनर्स को 8 विकेट्स मिले। अब तक इन मैचों की बात करें 28 विकेट तो पेसर्स को मिल चुके हैं और 34 विकेट यहां पर स्पिनर्स को मिल चुके हैं, यानी कि स्पिनर्स आज के मैच में इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। खासतौर पर राशिद खान जैसे स्पिनर्स तो बैटिंग से भी पॉइंट्स देंगे और विकेट्स भी यहां पर खूब निकालने वाले हैं। तो ये Pitch Report है जिसमें अगर आज के मैच में साउथ अफ्रीका फर्स्ट बैटिंग करती है तो साउथ अफ्रीका 290 के आसपास या 290 से ज्यादा का स्कोर कर सकती है। वहीं पर अफगानिस्तान की बात करें तो अफगानिस्तान को भी 260 के आसपास इस मैच में स्कोर करना चाहिए। विकेट दोनों टीमों के अच्छे खासे गिरने वाले हैं, यानी कि बॉलर्स और ऑलराउंडर सबसे इंपॉर्टेंट आज के मैच में होने वाले हैं। तो हमारी टीम का स्ट्रक्चर क्या रहने वाला, एक विकेट कीपर, दो बैट्समैन, तीन ऑलराउंडर, ऑलराउंडर चाहो तो आप चार ऑलराउंडर ले सकते हो, वहीं पर बॉलर्स भी हम चार या पांच लेकर अपनी टीम बना सकते हैं। ज्यादातर हम बॉलर्स और ऑलराउंडर को ही अपनी टीम में रखेंगे। विकेट कीपर एक रखेंगे, बैट्समैन दो रखेंगे, बाकी हम ऑलराउंडर और बॉलर्स अपनी टीम में ज्यादा लेकर चलेंगे क्योंकि विकेट्स ज्यादा गिरते हैं, ओडीआई मैच है तो बैटिंग आने के भी चांसेस रहने वाले हैं और बैटिंग और बॉलिंग दोनों से पॉइंट से मिलने वाले हैं। अब दोस्तों हेड टू हेड रिकॉर्ड्स की बात करें ना तो दोनों टीमों के बीच अब तक ओडीआई में दो ही मैच विन किए हैं और दोनों मैच साउथ अफ्रीका ने विन किए हैं। साउथ अफ्रीका स्ट्रॉन्ग टीम है तो साउथ अफ्रीका ही इस मैच को विन करने के ज्यादातर चांसेस रहने वाले हैं। लेकिन हालिया दिनों में जिस तरह से अफगानिस्तान फॉर्म में आई है, जिस तरह से अफगानिस्तान ने टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में अच्छा परफॉर्मेंस किया, बड़ी बड़ी टीमों को मात दी है, तो यहां पर अफगानिस्तान को वीक टीम मैं तो नहीं मानने वाला। मैं यहां पर स्ट्रोंग हालांकि साउथ अफ्रीका ही रहने वाली है, लेकिन बहुत ज्यादा वीक टीम नहीं रहेगी अफगानिस्तान, यानी कि अफगानिस्तान मैच को विन कर सकती है। हालांकि थोड़ी ही कमजोर है लेकिन बहुत ज्यादा कमजोर नहीं मानी है। ऐसी टीम नहीं बनानी है कि हम आठ खिलाड़ी साउथ अफ्रीका के ले लें और तीन खिलाड़ी हम अफगानिस्तान के ले लें या सात चार कॉम्बिनेशन कर लें। सबसे अच्छा कॉम्बिनेशन रहेगा छह खिलाड़ी साउथ अफ्रीका के और पांच खिलाड़ी अफगानिस्तान के। अब Playing XI की बात करें तो दोनों टीमों की, तो सबसे पहले साउथ अफ्रीका की Playing XI की बात करते हैं। तेम्बा बावुमा और जॉर्जी ओपनिंग करते हुए दिखाई देंगे। Reeza Hendricks, Aiden Markram, Kyle Verreynne, Tristan Stubbs, Andile Phehlukwayo, Bjorn Fortuin, Baartman, Nandre Burger, Lungi Ngidi, ये साउथ अफ्रीका की Playing XI होने वाली है। अब बात करते हैं यहां से कौन सा खिलाड़ी कितने ओवर बॉलिंग करने वाला। बॉलिंग की बात करें तो नगीडी लगभग पूरे दस ओवर करेंगे। बर्गर की बात करें ये सात से आठ ओवर बॉलिंग कर सकते हैं। बार्टमैन आठ से दस ओवर बॉलिंग कर सकते हैं। बिजोन फोर्टीन मेरे हिसाब से यहां पर पूरे दस ओवर बॉलिंग करने वाले हैं। उसके बाद बात करें फुलक्वायो, ये सात ओवर के आसपास बॉलिंग कर सकते हैं। फिर मार्करम को भी ओडीआई में लगभग मान सकते हो पांच से छह ओवर मार्करम भी आपको बॉलिंग यहां पर करते हुए दिखाई दे सकते हैं। उसके बाद टीम के पास ट्रिस्टन स्टब्स भी है, जॉर्जी भी बॉलिंग कर लेते हैं, लेकिन इनके कम चांसेस है, यानी कि यही छह सात मेन बॉलर्स होने वाले हैं जिनमें ओवर डिवाइडेड होने वाले हैं। पावर प्ले की बात करें नगीडी और बर्गर पावर प्ले में बॉलिंग करते हुए दिखाई देंगे। डेथ की बात करें लुंगी नगीडी और बार्टमैन आपको डेथ में बॉलिंग करते हुए दिखाई देने वाले हैं। अब यहां से कौन से खिलाड़ी हम लेकर चल सकते हैं, किसकी रिसेंट फॉर्म अच्छी है, किसके रिकॉर्ड्स अच्छे हैं। तेम्बा बावुमा और जॉर्जी दोनों की बात करें, दोनों का लो सिलेक्शन है। आप देख सकते हो बत्तीस परसेंट तेम्बा बावुमा का है और जॉर्जी का अट्ठाईस परसेंट है।
दोनों का लो सिलेक्शन है और ये दोनों भी आज के मैच में अच्छे पिक हो सकते हैं क्योंकि ज्यादातर लोग इन दोनों को ड्रॉप करने वाले हैं। लेकिन जीएल की टीम में इन दोनों में से आप किसी भी एक खिलाड़ी को अपनी टीम में ले सकते हो, दोनों टैलेंटेड है। हालिया दिनों में तेम्बा बावुमा की रिसेंट फॉर्म ज्यादा अच्छी नहीं चल रही है, लास्ट मैच में इक्यावन रन उससे पहले फ्लॉप रहे थे। लेकिन जॉर्जी की बात करें ना, गजब का बंदा है, गजब की बैटिंग करता है, लेफ्ट हैंडर बैट्समैन है, हीटर्स है, 25 रन, तिरपन रन, 23 रन और 5 ओडीआई मैच खेल चुका जिसमें 69 का एवरेज है और तेम्बा बावुमा का 46 का एवरेज है। जॉर्जी काफी अच्छा है, लेकिन जीएल की टीम में इन दोनों में से एक खिलाड़ी को आप अपनी टीम में रख सकते हो। फिलहाल मैं तेम्बा बावुमा को अपनी टीम में रख रहा हूं क्योंकि तेम्बा बावुमा बैटिंग विकेट्स पर भी अच्छा खेल लेता है और अगर बॉलिंग पिच है तो उस पर भी ठीक ठाक स्कोर्स कर लेता है। और जॉर्जी की बात करें, ये बॉलिंग विकेट्स पर जल्दी विकेट्स फेंक देता, तो इसलिए हालांकि आप चाहो तो जॉर्जी को भी ले सकते हो या फिर तेम्बा बावुमा को भी, दोनों अच्छे पिक हैं, दोनों ही ट्रम्प कार्ड है, लेकिन हम यहां से एक ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी को अपनी टीम में लेकर चलने वाले हैं। 3 नंबर पर बात करें तो दोस्तों रेजा हेनरिक्स है, काफी अच्छे खिलाड़ी हैं, ओडीआई के बेस्ट खिलाड़ी हैं, ये फिक्स खिलाड़ी रहेंगे, सिलेक्शन भी बयासी परसेंट है, आराम से इनको अपनी टीम में लेकर चलना ही चलना है। एडन मार्करम की बात करें, हालिया दिनों में मार्करम का परफॉर्मेंस तो ज्यादा अच्छा नहीं रहा है, बैटिंग से भी बड़ा स्कोर्स नहीं कर पाए हैं अभी तक और बॉलिंग से इनको विकेट्स नहीं मिला, लेकिन इस सीरीज में मार्करम काफी अच्छे पिक होने वाले हैं और कैप्टन वाइस कैप्टन के कंटेंडर रहेंगे। पहले ही मैच में आप इनको सीवीसी बना सकते हो क्योंकि इसके बाद इनका कैप्टन वाइस कैप्टन का सिलेक्शन बढ़ जाएगा। जिस तरीके से इंग्लैंड की तरफ से लिविंगस्टोन पहले मैच में कोई टीम में नहीं ले रहा था और दूसरे मैच में सबने कैप्टन वाइस कैप्टन बनाया, तीसरे मैच में सबने कैप्टन वाइस कैप्टन बनाया, उसी तरीके से मार्करम अच्छे सीवीसी के ऑप्शन इस सीरीज में रहने वाले हैं। बैटिंग से भी अच्छा स्कोर करेंगे और बॉलिंग से भी इनको विकेट्स मिलने के चांसेस रहने वाले हैं, तो मार्करम अच्छे पिक रहेंगे, सीवीसी के भी कंटेंडर रहने वाले हैं। फिर बात करते हैं काइल वेर्नी और ट्रिस्टन स्टब्स, दोनों विकेट कीपर में ऑप्शन में है। तीसरा विकेट कीपर गुरबाज है। वेर्नी की बात करें सिलेक्शन सात परसेंट है, ट्रिस्टन स्टब्स का सिलेक्शन छिहत्तर परसेंट है। वेर्नी की बात करें ये पांच नंबर पर बैटिंग करेंगे, ये छह नंबर पर बैटिंग करेंगे। अगर ग्रैंड लीग की टीम में रिस्क लेना चाहो लो सिलेक्शन खिलाड़ी के साथ तो इन दोनों में से आप वेर्नी को अपनी टीम में लीजिएगा। वेर्नी अच्छे बैट्समैन है, ट्रिस्टन स्टब्स टी ट्वेंटी के बेहतरीन बल्लेबाज है, लेकिन ओडीआई में साथ ज्यादा अच्छे पिक नहीं रहेंगे। एक ही मैच खेला ओडीआई का जिसमें सिर्फ छह रन बनाए थे और वेर्नी इकतालीस का एवरेज है। तो वेर्नी अगर आप विकेट कीपर में गुरबाज को नहीं ले रहे हो या स्टब्स को नहीं ले रहे हो तो आप वेर्नी को लेकर अपनी टीम बना सकते हो, यूनिक टीम बना सकते हो। ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी विकेट कीपर में ये हो सकते हैं। पहला ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी रहेगा ओपनर्स में से तेम्बा बावुमा, जोर्जी, एक ही लेकर चला। दूसरा ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी अगर आप ले रहे हो तो वेर्नी पर रिस्क, तो ये हो सकते हैं, हो सकते हैं बिल्कुल। और फर्स्ट बैटिंग में और भी अच्छे पिक हो सकते हैं। फिर बात करते हैं फुलक्वायो।
डिसेंट टाइप के ऑप्शन हैंगे जिनको टीम में रखना है, क्योंकि ये बैटिंग से भी पॉइंट्स देने वाले हैं और बॉलिंग से भी विकेट्स निकाल लेते हैं, तो अच्छे पिक रहेंगे, आराम से लेकर चलना। बिजोन 14 की बात करें, ये तीसरा ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी रहेगा साउथ अफ्रीका की तरफ से, जिसके ज्यादातर चांसेस हैं जीएल में अच्छी रैंक लाने के, यानी कि अच्छी विकेट्स निकालने के, ज्यादातर पॉइंट्स देने के। आप देख सकते हो सिलेक्शन सबसे कम सिलेक्शन है पांच परसेंट और लगभग दस ओवर बॉलिंग कर सकते हैं, यानी कि दो विकेट्स मेरे हिसाब से ये इस मैच में निकाल सकते हैं। इसलिए जीएल की टीम में आप इनको जरूर ट्राई करिएगा, चाहो तो स्मॉल लीग की टीम में भी लेकर चल सकते हो, और वैसे भी स्पिनर्स को ज्यादा विकेट्स है, तो इसलिए बिजोन फोर्टीन अच्छे पिक जीएल में तो जरूर इनको ट्राई करिएगा, मैं तो जरूर ट्राई करके चलूंगा। फिर बात करते हैं बार्टमेंट और बर्गर, इनमें से एक को लेकर चल रहा है। फर्स्ट बॉलिंग साउथ अफ्रीका करता है तो बार्टमेंट ज्यादा अच्छे पिक रहेंगे, टैलेंटेड भी बार्टमेंट ज्यादा है क्योंकि ये डेथ में बॉलिंग करेंगे। अगर सेकंड बॉलिंग करता है तो आप नरेंद्र बर्गर को अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो, क्योंकि इनका सिलेक्शन थोड़ा कम है बार्टमेंट से। तो इन दोनों में से आप देख लीजिएगा, फर्स्ट बैटिंग करती है टीम तो आप बर्गर को लेकर चलो, टीम फर्स्ट बॉलिंग करती है तो बार्टमेंट ज्यादा अच्छे पिक रह सकते हैं। फिर बात करते हैं नगीडी, ये अच्छे पिक रहेंगे, फर्स्ट बॉलिंग और सेकंड बॉलिंग दोनों में मैं इनको लेकर चलूंगा, अच्छे पिक है, फिक्स खिलाड़ी है। अब बात करते हैं अफगानिस्तान की Playing XI की। रहमतुल्लाह गुरबाज और रहमत शाह ओपनिंग करते हुए नजर आएंगे। One down batting Gulbadin Naib, Omar Zazai, Hazratullah Shahidi, Mohammad Nabi, Ali Khil, Kharote, Rashid Khan, Farid Malik, Farid Ahmad Malik और फजल फारूकी, ये इनकी Playing XI है। अब इस टीम के पास बॉलिंग ऑप्शन बहुत ज्यादा है। कौन कौन बॉलिंग ऑप्शन में है? रहमत शाह, गुलबदीन नायब, उमर जजाई, नाबी, खरोटे, राशिद खान, फरीद मलिक और फजल फारूकी, ये इनकी लगभग बॉलिंग ऑप्शन है। अब कौन कितने ओवर बॉलिंग कर सकता? फजल फारूकी के ओवर कट सकते हैं यहां पर, यानी कि आप मान सकते हो फजल फारूकी सात से आठ ओवर करेंगे। फरीद मलिक ये भी छह ओवर के आसपास बॉलिंग करेंगे। राशिद खान कंफर्म दस ओवर बॉलिंग करेंगे। उसके बाद बात करें मोहम्मद नाबी भी लगभग आठ सात ओवर ये भी करते हुए दिखाई देंगे। फिर रहमत शाह के कम चांसेस हैं, गुलबदीन नायब भी तीन ओवर के आसपास बॉलिंग करते हैं, उमर जजाई ये भी तीन से चार ओवर बॉलिंग कर सकते हैं। उसके बाद खरोटे भी तीन से चार ओवर बॉलिंग कर सकते हैं। कुछ इस तरह से इनमें डिवाइड होने वाले हैं। पावर प्ले की बात करें, फजल फारूकी और फरीद अहमद मलिक ये पावर प्ले में बॉलिंग करते हुए दिखाई देंगे। डेथ की बात करें तो डेथ कोई भी कर सकता है। डेथ में टीम उमर जजाई को यूज कर सकती है, डेथ में टीम राशिद खान कर जाते कई बार सैंतालीसवां ओवर, छियालीसवां ओवर, और फरूकी और फरीद अहमद, तो इनमें से ही कोई डेथ में बॉलिंग करने वाला अभी डेथ कंफर्म नहीं है। तो यहां से किस खिलाड़ी को हम अपनी टीम में लेकर चल सकते हैं? रहमतुल्लाह गुरबाज रिसेंट फॉर्म गजब की है, सैंतालीस रन उनहत्तर run, head to head पच्चीस का एवरेज है, वेन्यू पर छियासी का एवरेज है, ओडीआई में अड़तीस का एवरेज है, तिरानवे परसेंट सिलेक्शन है। स्मॉल लीग टीम, जीएल टीम दोनों में विकेट कीपर में अच्छे ऑप्शन रहने वाले हैं। गुलबदीन नायब हो सकता है ये ओपनिंग भी करते हुए नजर आए या फिर रहमत शाह भी ओपनिंग कर सकते हैं। गुलबदीन नायब की बात करें इनका बैटिंग ऑर्डर तीन या चार नंबर पर भी जा सकता है, क्योंकि जादरान जो इनके फिक्स खिलाड़ी हैं ओपनर्स वो फिलहाल खेल नहीं रहे हैं, तो ये बंदा भी ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी हो सकता है। नायाब की बात करें, हालिया दिनों में अच्छा परफॉर्मेंस रहा, 20 रन 30 रन एक विकेट 30 रन, रिकॉर्ड्स भी काफी अच्छे, तो आप चाहो तो लेकर चल सकते हो, नहीं तो ओपनर्स में गुरबाज ज्यादा अच्छा पिक करेगा। फिर बात करते हैं रहमत शाह, ओडीआई के अच्छे प्लेयर्स हैं, मोस्टली टाइम रन बनाते हैं, सिलेक्शन 19% है, फर्स्ट बैटिंग करती है या फिर आता है ऐसा कि पिच पर बैटिंग करना काफी आसान है, तो ये बंदा 50 प्लस का स्कोर कर सकता है। 19% सिलेक्शन है, पहला ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी रहमत शाह हो सकता है। उमर जजाई डिसेंट टाइप का पिक रहेगा, टी ट्वेंटी में अच्छा रहता, लेकिन यहाँ पर ओवर भी कटेंगे और बैटिंग से 20-30 रन बना सकते हैं, यानी कि कैप्टन वाइस कैप्टन के अच्छे कंटेंडर नहीं है। हाँ, टीम में आप इनको रखकर चल सकते हो। फिर बात करते हैं शाहिदी, ज्यादा अच्छे पिक नहीं रहेंगे, रिसेंट फॉर्म काफी अच्छी है, अठहत्तर इकहत्तर तेईस इक्यावन, लेकिन शाहिदी और रहमत शाह में से मैं रहमत शाह को अपनी टीम में लूंगा। शाहिदी के कम चांसेस है टीम के कैप्टन, लेकिन रिसेंट फॉर्म गजब की है, ओडीआई के अच्छे खिलाड़ी है। फिर बात करें नाबी, अच्छे खिलाड़ी रहेंगे, बैटिंग से हालिया दिनों में अच्छा परफॉर्मेंस नहीं रहा, बैटिंग से 18 19 15 ही रन बना रहे, लेकिन पिच पर स्पिनर्स को एडवांटेज है और ये 6 से 7 ओवर तो बॉलिंग करने ही वाले हैं, तो विकेट्स मिलने के चांसेस है। प्लस 6 नंबर पर बैटिंग है तो बैट्समैन अच्छे हैं तो बड़ा स्कोर्स भी कर सकते हैं, यानी कि ये अच्छे पिक हैं। रिस्क लेना हो तो वाइस कैप्टन का इन पर रिस्क लिया जा सकता है, क्योंकि पता नहीं कब बड़ा स्कोर्स कर जाए। अली खिल उतने अच्छे पिक नहीं रहेंगे, आराम से ड्रॉप कर सकते हैं। खरोटे ये भी ज्यादा अच्छे पिक नहीं रहेंगे, मोस्टली टाइम फ्लॉप ही रहते हैं, ड्रॉप करके चल सकते हैं। राशिद खान को तो टीम में लेकर चलना ही है, कैप्टन के सबसे अच्छे कंटेंडर हैं और इनको कैप्टन भी बनाना आज के मैच में जीएल हो स्मॉल लीग हो बनाना ही बनाना, क्योंकि ये बॉलिंग से विकेट्स निकालेंगे और सामने साउथ अफ्रीका बैटिंग आएंगे तो बैटिंग से पॉइंट दे सकते हैं। हालिया दिनों में तिरपन रन बनाए, एक विकेट, दो विकेट, तेरह रन, तीन विकेट, गजब के खिलाड़ी लेकर चलना ही है। अब बात करें ना एक रिस्क लेने वाला, फरीद अहमद और फजल फारूकी, इन दोनों में से ज्यादातर लोग फजल फारूकी को अपनी टीम में ले रहे हैं। फजल फारूकी का सिलेक्शन इकहत्तर परसेंट है और फरीद अहमद मलिक का बात करें तो चार परसेंट सिलेक्शन है। तो थोड़ा रिस्क लेना चाहो तो ग्रैंड लीग की टीम में आप फरीद अहमद को जरूर ट्राई करिएगा, ये अच्छे ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी हो सकते हैं, दोनों अच्छे बॉलर्स हैं। सिलेक्शन फरीद अहमद मलिक का कम है, रिसेंट फॉर्म दो दो विकेट इन्होंने भी निकाली हुई है। स्मॉल लीग की टीम में चाहो तो आप फारूकी को लेकर चलो, लेकिन जीएल की टीम में फरीद अहमद अच्छे पिक हो सकते हैं। अब बात करते हैं दोस्तों हमारी फाइनल टीम की। विकेट्स कीपर में मैंने गुरबाज को लिया हुआ है, यहां पर मैंने तेम्बा बावुमा, हेनरिक्स, ऑलराउंडर में मार्करम, नाबी, ओमर जजाई, फुलकुआयो। ऑलराउंडर बॉलर्स की बात करें तो राशिद खान, नगीडी, फजल फारूकी, बर्जर, ये मेरी टीम है। अब दोस्तों बात कर लेते हैं जीएल की टीम में आपको क्या क्या चेंजेस करने हैं।
तेम्बा बुमा की जगह पर आप जॉर्जी को ट्राई कर सकते हो, या फिर आप चाहो तो हेनरिक्स की जगह पर जॉर्जी को ट्राई कर सकते हो। आप चाहो तो उमर जजाई की जगह पर आप ट्राई कर सकते हो गुलबदीन नायाब को, जिनका हालिया दिनों में अच्छा परफॉर्मेंस है और सिलेक्शन भी कम है। उसके बाद फजल फरूकी को मैंने टीम में लिया हुआ, जीएल की टीम में आप फरीद अहमद मलिक को फरूकी की जगह पर ट्राई कर सकते हो और बर्जर को ट्राई कर सकते, बर्जर की जगह पर ट्राई कर सकते हो बिजोन 14 को। ये तीन चेंजेस आप जीएल की टीम में करके जीएल में अच्छे रैंक हासिल कर सकते हो। उसके बाद बात करते हैं कैप्टन वाइस कैप्टन की। कैप्टन सबसे अच्छा रहेगा राशिद खान, जो बैटिंग भी अच्छी करेगा और बॉलिंग से तो विकेट निकालने वाला। इसलिए आज का जो गिवे का क्वेश्चन रहेगा, राशिद खान कितने रन बनाएगा, कितने विकेट्स लेगा और कितने फैंटेसी पॉइंट्स होंगे। अब बात करते हैं वाइस कैप्टन की। वाइस कैप्टन सबसे अच्छा लग रहा है मेरे को एडन मार्करम, जिसको वाइस कैप्टन किया जा सकता है। जीएल की टीम में आप मोहम्मद नाबी को भी वाइस कैप्टन करके चल सकते हो। बाकी इन्हीं दोनों में से चांसेस हैं वाइस कैप्टन के ज्यादा करने के, लेकिन फिलहाल वाइस कैप्टन पर मैं श्योर नहीं हूं, इसलिए फाइनल वाइस कैप्टन में टॉस के बाद कौन कौन खिलाड़ी खेल रहा है, कौन नहीं खेल रहा है, किसका बैटिंग ऑर्डर किस नंबर पर है, कैसी Pitch Report आती है, उसके बाद मेरा फाइनल वाइस कैप्टन सेलेक्ट होगा। तो इसीलिए फाइनल टीम के लिए Telegram से जुड़ जाना, क्योंकि फाइनल Pitch Report की डिस्कस हुई या Playing XI हुई या किस खिलाड़ी को मैं टीम में ले रहा हूं वो मैं आपको Telegram पर बता पाऊंगा और वहीं से आप अपडेट हो सकते हो। तो इसलिए फाइनल टीम के लिए Telegram ज्वाइन नहीं किया है, काफी मैचेज हैं, टेस्ट मैचेज भी हैं, ओडीआई मैचेज भी हैं, तो Telegram का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, Telegram को ज्वाइन कर लीजिएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भाइयों सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। तो दोस्तों नमस्कार, फिर मिलते हैं।